खबर है मोतिहारी से, जहां एईएस से लड़ने के लिए जिले भर में होगा चौपाल का आयोजन। मौसम में बदलाव के साथ छोटे बच्चों की सेहत के प्रति अधिक सतर्क रहने की जरूरत है। Civil surgeon doctor Akhileshwar Singh ने बताया कि सर्द गर्म के इस मौसम का कमजोर इम्यूनिटी वाले बच्चों पर विपरीत असर दिखाई देता है, जिससे बच्चे सर्दी, खांसी, बुखार, दस्त, डायरिया, उल्टी जैसे रोगों से संक्रमित हो सकते हैं। जिले में कुछ वर्षों से जापानी बीमारी की चपेट में बच्चे आ रहे हैं। ऐसी कोई घटना ना हो, इसके लिए जिले में तमाम मेडिकल टीमों को जन जागरूकता व मेडिकल व्यवस्था के साथ एईएस से लड़ने के लिए तैयार किया गया है। इसके लिए महर्षि, चकिया, मधुबन, तेतरिया सहित अन्य स्वास्थ्य केंद्रों पर तैयारियां की गई हैं।